लेडर्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल एकुटी स्टार। ट्रेडर्स आज की स्वीडियो में हम लोग यहां पे बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों के चार्ट को यहां पे पूर्डली ओपेट करें करके रखा है। और यहाँ पर manually उस चीज को देखेंगे कि आज के trade लेने के पीछे क्या logic था, क्या learning हम लोग यहाँ से ले सकते हैं everyday आप लोग ने देखा होगा live market में मैं आप लोग को chart के साथ ही आप लोग को वहाँ पर strategy, logic, सारे चीजे मैं कोसिस करता हूँ explain करने के लेकिन deeply नहीं कर पाता, यह सब सारे चीजे आपको telegram में करता हो, लेकिन आज किस वीडियो में आप लोग को difference बताऊंगा कि bank nifty nifty कैसे one way momentum दिया, उसके वहाँ से turning लिया है, क्या वहाँ पर signal जो seal side का indicate हुआ, bank nifty और nifty same side में हुआ है, क्या दोनों का pattern भी same था, क्या चीजे था ऐसी चीजे जो हम लोग को एक बहत्रीन content, बहत्रीन learning यहां से निकल के आप आये, उन सब सारे चीजे के इस वीडियो में connect करने वाले हैं, आप लोग वीडियो को सुरू से लेके last तक देखना, और कुछ लोग कुछ ऐसे चीजे मैं आपको सिखा के जाऊंगा, जो किसी वीडियो में किसी ने नहीं समझाया होगा, चीक है, तो मेरी वीडियो थोड़ा सा यूनिक होता है, जो चीजे मैं reality, real life में यहां पे देखता हूँ, जो really मैं जो trade करता हूँ, उन सारे चीजे को दिखाऊंगा, pattern को बताऊंगा, कहां पे मैंने trade initiate किया, उसको बताऊंगा, और सबसे main, कि आज जो मैंने seaside में 2030 वाला को मैंने कैसे 135 जाएगा, वो मैंने 10 वजे ही कैसे बता दिया, बिना market का इतना बड़ा momentum किये, आप देख से तो इतना बड़ा momentum किये, यहीं पे 10 वजे मैंने बता दिया कि यहां तक आएगा, यह कैसे बता दिया, यह तो सबसे कमा की बाते हैं, तो इस वीडियो में सुरू सली के last अगरना, कुछ नो कुछ unique चीज़े आपको मैं समझा के बता के जाओंगा, option buying का यह सबसे best part होगा, आज की इस वीडियो में, सबसे बहले यहां पर हम लोग bank nifty को देखते हैं, देखिए यहां पर यह वाला जो चार्ट है वो nifty का है, और इस side का यह जो है bank nifty का है, right, अब यहां पर सवाल आता है कि previous day का law के coding, previous day का law हमारा यह है, अब bank nifty में देख रहे हैं, previous day का law जो है, nifty का वो यह है, nifty अलड़ी यहां पर design के हुआ है, bank nifty मैंने आपको design करके यह वाला समझाया कि यह वाला law है, अब अगर previous support level के coding यहां पर market काम करता है, अगर market इसके ऊपर open होता है, लेकिन market यहां पर nifty इसके नीचे open होगा, और यही पर difference लेखो कि अगर हम लोग nifty को दिखने जाएंगे, तो nifty देखिए इसके ऊपर open होगा, मतलब जो law है, जो support level है, nifty support level के ऊपर open हो रहा है, और bank nifty support level के नीच होगा, अब हम लोग mostly अगर plan करते हैं, तो यहां पर अगर bank nifty को simple सा दिखते हैं, support level के नीचे open होगा, तो आब हमको देखना है, कि यह तो already नीचे है, तो यह sell side में initiate हम लोग trade कर सकते हैं, लेकिन क्या हम single यह bank nifty को trade को initiate कर सकते हैं, क्या हमको nifty की confirmation को देखना जरूरी नही होता है, guys, यह 110% आपको दोनों की signal को देखना होता है, दोनों की trend को देखना होता है, nifty अगर यहां पर breakdown करता, तो मैं 110% यहां पर put का call लेता, और आसानी से आपको target भी देता, लेकिन आपको nifty यहां पर support नहीं कर रहा है, इसलिए मैंने भी यहां पर put side के call को avoid किया, right, आ अब option हमारे पास एक ही होता है कि यह जो support level है, जहां से market support के नीचे open हुआ, अगर यह nifty इस support level के नीचे नहीं आ रहा है, तो कहीन कहीं एक possibility है कि यहां से market एक upside का trend कर सकता है, बस अब हमको जो यहां पर देखना है mainly, वो देखना है कि क्या market यह वाला जो previous day का law है, और आज क जो almost 4-5 candle का, यहां पर more than one hour का candle का high है, वो यहीं पर है, मतलब कहीने कहीं बोलेंगे यह जो है, यह हमारे लिए as a resistance काम करेगा, वो भी major resistance, और यहां पर यह support हमारे लिए बहुत strongly support का काम करेगा, अब यहां पर condition को common sense लगाने की यह है, कि अगर market यह वाला जो इसके नीचे open हुआ है, resistance support level के, अगर यह इस support level के नीचे open होगे, इस resistance zone को उपर breakout कर देता है, तो हमारा यह nifty वाला और यह bank nifty वाला दोनों का trend upside में हो जाएगा, आज का जो यहां पर law market यह जो open हुआ है candle, first candle, इसका जो यहां पर resistance से यह 4-5 candle का, इसको भी breakout कर देगा, यह भी confirmation मिल जाए रहा है, इसको भी यहां पर breakout कर देगा, मतलब यहां पर double triple confirmation हम लोग को इसके breakout पे मिलेगा, और जैसे यह breakout हुआ, nifty तो already इसके open ही चल रहा है, लेकिन फिर भी nifty को हम लोग कैसे buy कर सकते हैं, nifty भी देखिए 4-5 candle अगर हम bank nifty को देखते हैं, तो यह 10 वजय वाला candle है, और दोनों यहां पर इसको भी हम लोग breakout का देखेंगे उपर में resistance level को, और इसको देखेंगे उपर में resistance level को, जो previous देखा यहां पर law था, almost बोलेंगे support है, तो दोनों जब यहां पर breakout हुआ, आप लोग जाके trade को देखना, मैं screen suit के साथ, timing के साथ, सारा चीज लगाया हुआ है, आपको टेलीग्राम में, आप लोग जाके देखना, लिंक में वीडियो के discussion में डाल दूगा, और एक सबसी important बाते, guys, demand account ओपन करके मेरे link से, मेरे साथ, premium group में lifetime free of cost आप जूर सकते हैं, जिसका कोई charges नहीं है, जहां पर learning plus earning, वो भी मेरे साथ lifetime के लिए कर सकते हैं, limited time offer है, जल्दी से जाईए, discussion में link का आपको सारे मिल जाएंगे, वहां से account ओपन करेंगे, contact जरूर कीजिए, अब यहां पर सवाल आता है कि 10 वजे जो मैंने आप लोग को calling seat किया था, वो यहां पर गया था, अब देखो सवाल यहां पर एक और आता है, plus point जो में logically आपको बताने व यहीं पर है, और bank nifty का भी almost resistance level यहीं पर है, तो मैंने एक expectation रखा कि यह अगर इतना point momentum करेगा, जैसे कि momentum points की आपको बताता हूं, यहां से breakout हुआ 22,030 और यहां का जो आप length देखते हैं 22,200, यहां पर 170 point का यहां पर momentum था, तो मैंने इसका half, क्योंकि bank nifty रहाता तो same मैं यहा आप इसका consider किया लगबग approximately 100 point और यहां पर 170 point है, तो यहां से यहां तक का 100 point 135, 130 के approximately होता था, लेकिन exactly 135 ही यहां पर दागे दिया, क्योंकि मुझे यहां पर double confirmation bank nifty में मिल रहा था, और यहां पर भी यह confirmation आपको इस support level का यहां पर sustain करना, साथ में इसको breakout करना, double confirmation nifty में भी म मैंने आप लोग को free में premium में हर जगा update किया, क्योंकि multiple confirmation था, bank nifty और nifty दोनों का trend सेम था, तो यहां पर किसी को भी trade को initiate करने में problem नहीं हुआ होगा, अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं, या फिर थोड़ा बहुत भी learning आप लोग कर रहे हैं कुछ दिनों से, तो यहां प सबाल आते हैं कि यहां से market लोटेगा, यह कैसे पता चलेगा, तो गाई, दो information से पता चलता है, सबसे पहले जो resistance level हमने यहां पे draw किया है, इस resistance level को अगर छोटा करेंगे, देखे, almost आप देखेंगे कि यहीं से market many times, यहां से rejection देखे, ऊपर गया है, ठीक है, यहां पे देख रहा है, आपको head and solder pattern दिख रहा होगा, इसके breakdown पे market काफी अच्छा momentum दिया है, same attitude इसी चीज को देखते हुए, कि market इस level को जिससे reject किया है, तो बहुत बड़ा momentum downfall दिया है, तो यहां पड़ भी अगर market एक से 2 candle, 3 candle, 4 candle sustain कर रहा है, तो आप समझ लो, कि यहां से momentum जो है, आप लेकिन अगर solid इसके according one way momentum नहीं दिता है, decide नहीं कर पाते हैं, तो यहां से देखिए, 2-3 candle, 4 candle market sustain किया है, तो यह भी एक rejection का indication है कि जब market यहां से breakout देना था, तो एक से 2 candle बनाने के बाद यहां पे solid इस तरीका से breakout कर देता, लेकिन ऐसा नहीं किया, इसका मतलब है कि यहां से कहीं कहीं sellers का जो है, उपर से pressure यहां पे देखने को मिल रहा है, साथ में अगर हम यहां पे देखते हैं, तो देखें, nifty तो आपको clear cut second candle में ही आपको यहां पे clear cut direction दे दिया, कि nifty में कोई इस तरीका का ऐसा नहीं कि market यहां से reverse करेगा, तो upside में चला जाएगा, nifty यहां पे candle stick pattern के according आपको denote कर रहा है, और यह candle stick pattern जो है, bearish engulfing candle stick pattern है, previous तीन candle के law को सिर्फ single candle यहां पी यह वाला candle देखिए, engulf कर लिया, तो इस candle के law पर भी जैसे breakdown करता है, यहां पी trade को initiate कर सकते हैं, otherwise यह इस candle के breakdown के बाद ही आप लोग यहां पे initiate कर सकते हैं, दो तरीका से यहां पे trade कर सकते हैं, first यहां पे candle stick pattern के according, क्योंकि आपको bank nifty यहां पे पहले से ही यहां पे क्या कर रहा है, indicate कर चुका है, कि market जो है, sale side में जाने वाला है, scenario already आपको यहां पे दिख रहा होगा, अब सवाल आता है कि यहां पर जैसे sale initiate हुआ, तो गई, यह sale initiate होने के कारण, already जहां से inverted and pattern बना के market गया हुआ था, यह support level को यहां पे draw करते, तो market इस support level तक यहां पे देखिए, nifty में आपको trade दे दिया, तो आज के market पे दो trade easily मिला, जहां से उपर में candle stick pattern यहां पे support किया, साथ में यहां पे sellers का rejection आपको देखने को मिला, दो confirmation यहां पे मिला, जिसके कर side में जब हम लोग यहां पे decide कर रहे तो यहां भी आपको double confirmation मिला, और यहां पे bank nifty में भी आपको double confirmation मिला, और सबसे important confirmation कि bank nifty और nifty दोनों same direction में upside में momentum किया, यहां पे, और same direction में दोनों down side में भी यहां पे momentum किया, सबसे important purely price section, तो मुझे उमीद है कि इस video से जो मैंने learning आप यह option buying, guys काफी amazing यहां पे momentum आप लोग को catch हुआ होगा, तो कल guys अगर इस step का scenario form करता है market में, या फिर आने वाले कुछ time में ऐसा कुछ होता है, तो उमीद है कि इस चीज को आप really implement कर पाएंगे, live market में analysis कर पाएंगे, और यहां से benefit आपको जरूर मिलेगा, तो guys वीडियो पस अझत के यहां पसके इस चीज का दो आपको जरूर मिलेगा, तो कर दो आपको आपको जरूर इस to the Claro Tucson.